हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टु निगम ठककर रेसिपीज, आजे आपने पर्फेक्ट माप अने टीप साथे एक दम स्वादीश टेवा दूदीना रसावाळा मुठ्या बनावीशु। सव प्रथम दूदीना मुठ्या बनावा माटेनो लोट तेयार करी लईए, तेना माटे एक पॉलू उन्डू वासन लई, तेमा 500 ग्राम गउनो ककरो लोट लईशु। जो तमारे कप प्रमाणे मेजर्मेंट जोईतु होई, तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स माँ आप्यू शे, तेमा 50 ग्राम गउनो जीनो लोट एटले के रोटली नो लोट उमेरीशु। अने 25 ग्राम चाणा नो लोट एटले के बेशन उमेरीशु। आ त्रणे प्रकार ना लोट मैं चाड़ी ने लिदा छे। तेने हाथ फड़े सर्खी इते मिक्स करी लेए, अत्यारे आपने 36 आत्वेक्ति ने सव करी शकाए, तेटला मुठ्या बनाविर्या आछेु। तेमा एक चमची काश्मीरी लाल मल्चु पावडर, एक चमची अल्जमो औने एक चमची हर्दर पावडर उमेरीशु। त्यार बाद तेमा एक चमची हिंग उमेरीशु। हिंग थोड़ी आगर पड़ती उमेरवी, तेनी फ्लेवर औने टेस्ट वधू सारो आवेचे। स्वाद प्रमाणे मीठु, औने 5 चमची, आदू औने लिला मल्चा नी पेस्ट उमेरीशु। अत्यारे में जे मल्चा लिदा छे, ते थोड़ा प्रमाण मा मौडा छे, इटले में पेस्ट वधा रेलीदी छे। तमने जे रितनी तिखाश पसंद होए, ते प्रमाणे तमें आदू मल्चा नी पेस्ट लईशको छो। मोड माटे 5 टेबल स्पून तेल लईशु। कोईपन गुजराती फरसान बनावता हो, त्यारे तेमा श्रिंग तेल नो उप्योग करो, तो तेनो टेस्ट वधू सारो आवेशे। गणा लोको एवी फरियात करता होचे के तेमना हाथे मुठ्या सारा नती बनता, प्रमाण माँ चवड अथवातो रबबर जेवा बने छे। तो जारे पन तमें मुठ्या बनावता हो, त्यारे मोण थोड़ू सर्खू उमेरवू। जो तमें मोण उमेरवामा कंजू साई कर सो, तो मुठ्या वगार सो त्यारे तो सारा लाग से, परन्तु जेम ठर से, तेम ते चवड बन छे। लोटमां बदाज मसाला सर्खी इते मिक्स थाई गया छे, परन्तु हजू पन तेमां मोण थोड़ू ओछू लागे छे। इटले 2 टेबल स्पून तेल फरीथी एड़ करीशू। अत्यारे आपने टोटल 600 ग्राम जेटलो लोट लिदो छे, तेनी सामें 36 टेबल स्पून तेल नो उप्योग करियो छे। जो तमें ओछी कॉंटिटी मां बनाविर्या हो, तो तेई प्रमाणे ओछू तेल लेवू। मारी चैनल पर मैं कोथमिर ना मुठ्या, लोणी नी भाजी ना मुठ्या, दूदी ना मुठ्या, मेथी नी भाजी ना मुठ्या अने कारेलानी छाला मुठ्यानी रेसीपी पोस्ट करी छे जेना प्ले लिस्ट नी लिंक मैं तमने आ वीडियो ना डिस्क्रिप्चन बॉक्स मा आपी छे हवे तेमा आपने 500 ग्राम छीनेली दूदी उमेरीशु सरस कोमणी दूदी होई तेने छोली अने में नाना छेद वाड़ी छेनी वड़े छेनी लिदी आती तेमा बे टेबल स्पोन खाण एड करीशु मुठ्या स्वादमा थोड़ा गड़ चट्टा होई छे एट्टे खाण अवर्षियो उमेरी अने चार्थी पांच चमची जेटलू मीडियम खाटू दैं उमेरीशु मुठ्या सौफ्ट बने तेना माटे एक चमची कुकिंग सोडा उमेरीशु अने बदीत सामगरीने सर्खी इते मिक्स करी लेशु मुठ्या जो तमारे पोचा बनावा होई तो जेटलो लोट लिदो होई तेटलाज प्रमाणमा तेमा छीनेली दूदी उमेरीशु अने जारे पन तमें दूदी ने छीनो ते पेला तेने चाखी जोवी कि ते कडवी न होई आर इतनों सौफ्ट लोट तयार था है एटले तेमा आपने एक चमची पाणी उमेरीशु आपने छीनेली दूदी नो उप्योग करे होवा थी आपने वधू पाणी उमेरवानी जरू न थी जेटलों लोट तमारों सौफ्ट से एटलाज मुठ्या पोचा रूजेवा बन्षे जे समय तमारे लोट बांधवो होई ते समय दूदी ने छीनवी जो पहले थी दूदी ने छीनी राक्षो तो ते काड़ी पड़ी जशे औने मुठ्या मा तेनो कलर सारों नहीं आवे हवे अर्दी चमची तेल उमेरी औने लोट ने केडवी लाईशु एक सिक्रेट वाद कव तो आ लोट माथी तमें दूदी ना थेपला पण बनावी शको छो परन्तु लोट नरम होवा थी थेपला वणती वक्ते तेने गवना अटामण मा कोट करवा जरूरी छे मुठ्या बनावा माटे नो लोट बनीने तेयार छे तेमा थी मुठ्या वाडी लाईशु मुठ्या ने स्टीम करवा माटे एक डोकड्यामा पाणी बरी तेने 10 मिनिट माटे हाई फ्लेम पर प्री हीट करीने राक्यू छे अने अंदल जे प्लेट मुकी छे तेने पन तेलती ग्रीस करी छे हवे बनने हाथ नी हथेडी मा थोड़ू तेल लगावी अने तैयार करेला लोट माथी मीडियम साइज ना मुठ्या वाडी शू मुठ्या वार्ती वक्ते तेने हलवा हाथे जवाडवा अने वदू परता पात्रा न बनावा आर इतना मीडियम साइज ना राक्वा वारा फरती एक-एक मुठ्या ने वार्ता जैशू अने तेने डोकर्यामा गोठवता जैशू जो तमें लसन खाता हो तो आदू मल्चानी पेश्ट नी साथे तमें थोड़ी लसन नी पेश्ट पन एड करी शको छो अत्यारे आपने वदू कॉंटिटी मा लोट बांदियो छे एटले डोकर्यामा जेटला समाई तेटला मुठ्या आपने वारी लैशू मुठ्याने डोकर्यामा गोठ्या बाद तेना उपर ढाकन डाकी अने 10 मिनिट माटे हाई फ्लेम पर अने 30 मिनिट माटे लो फ्लेम पर स्टीम थवा दैशू टोटल 40 मिनिट सुदी स्टीम कर्या बाद आपने ढाकन खोलीने चेक करीशू डोकड़्या माचे पाणी बर्युशे ते बड़ी न जाये तेनु खास ज्यान राखवू 40 मिनिट सुधी स्टीम करया बाद हवे मुठ्या प्रोपर रिते स्टीम थया छे के नई ते चेक करवा माटे ढाकन खोली अने तेना उपर आ रिते चप्पू लगावीशू चप्पू एक दम साफ बार आवे छे एटले मुठ्या स्टीम थयाने तैयार छे हवे खुला ढाकने तेने 23 मिनिट माटे स्टीम थवा दैशू जेती जे पाणी नी वरार जो अंदर पड़ी होय तो ते बदी निकड़ी जाये थोड़ी वार बाद हवे गैसनी फ्लेम बंद करी औने स्टीम करेला मुठ्या नी उपर आरी ते कोटन कप्डू अथवातो चादल ढाकी औने 10-15 मिनिट माटे तैने सिजवा दैशू 15 मिट बाद डोकड़ आनी उपर थी कप्डू लई औने स्टीम करेला मुठ्या ने एक प्लेट माँ काड़ी लई शू जो तमें हेल्थ कॉंशेस हो औने तमारे वगारेला मुठ्या ना खावा होए तो आरी ते स्टीम करेला मुठ्या तमें काचा शिंग तेल साथे पन खाई शको छो हजू पन मुठ्या अंदर थी थोड़ा गरम छे इटले ते सरखी ते रोम टेमप्रेचर पर ठंडा थाए पची आपने तेने मीडियम साइज ना टुकडा मा समारी लेशू मुठ्याने समार्ती वक्ते ते रूम टेंप्रेचर पर ठंडा थाईला होवा जरूरी छे जो मुठ्या गरम अस्ते अने तमे तेना टुकडा करशो तो तेनो भुक्को थाई जशे आरी ते श्टीम करेला मुठ्या तमे फ्रीज मा त्रंथी चार दिवस्सुदी एड टाइट कंटेनर मा श्टोर करी शको छो औने जारे पन वगारी ने खावानी इच्छा थाए तेनी 15 मीट पेला फ्रीज मा धी काडी औने ते रूम टेंप्रेचर पर आवे पछी आरी ते मीडियम साइज ना टुकडा मा समारी औने वगारी शको छो रसावाडा मुठ्या बनावा माटे एक नौन्स्टिक कड़ाई मा बे टेबल स्पून तेल लेई तेने स्लोव फ्लेम पर गरम करीशु तेल थोड़ू गरम थाए एटले एक नंग सुकूलाल मर्चु अर्दी चमची जीनी राई औने पाचमची फिंग उमेरीशु कोईपाण गुजराती फरसाण मा जो तमे वगार मा राईनो उप्योग करो तो आरीतनी खमणी राईज लेवी राई थोड़ी फूटवा लागे एटले पाँती साथ नंग मीठा लिमडाना पाण अने पाच चमची हरदर पावडर उमेरीशु एक चमची तल उमेरीशु वगार मा तल सौथी छेल्ले उमेरवा कारण के ते जल्दी फूटवा लागे छे तेमा बैकप पाणी उमेरीशु जनरली आपने मुठ्या वगारवा मा तेलनो उप्योग वधू प्रमाण मा करता होईये छे परन्तु आरी ते रसावडा मुठ्या मा पाणी लेवानु होवा थी तेल खुबज ओछा प्रमाण मा लेवु तेमा अर्दी चमची लाल मर्चु पावडर औने एक चमची धानाजीरू पावडर उमेरीशु स्वाद्प्रमाणे मीठु औने खटाश माटे एक चमची लिम्बोनो रहसु मेरीशु गलपण माटे एक चमची खाण उमेरीशु अने बदाज मसाला ने सरखी इते मिक्स करी औने पाणी थोड़ू उकड़े त्यां सुधी त्याने बैथी त्रण मिनिट माटे आर इते मिक्स करी शुँ पाणी मा बदाज मसाला सरस शड़ी जाए पची तेमा आपने समारेला मुठ्याओ मेरी शुँ खटाश गड़पण मा तमे लिम्बूना रस अने खाणनी जग्याए आमलीनो पल्प अने गोड़नो उप्योगपण करी शको छो पाणी सरस उकड़े एटले गैसनी फ्लेम एक दम स्लो करी तेमा त्रण नंग समारेला मुठ्या उमेरी शू आपना दरेकना गर्मा रेग्यूलर दूदीना मुठ्या तो बनता जोई छे परन्तु आरीते बनावेला रसावडा मुठ्या तेना करता पण खुबड टेस्टी बने छे चमचा वडे मिक्स करी तेनो रसो थोडो गट थाए तेना माटे एक नंग स्टीम करेला मुठ्या नो भुक्को उमेरी शू जो तमे रसावडा पात्रा बनावता हो तो तेमा पण आरीते स्टीम करेला पात्रा नो भुक्को उमेरवामा आवे शे तेनी रेसीपी पण में चैनल पर पोस्ट करी छे, लिंक डिस्क्रिप्चन मा आपी छे ढाकन ढाकी ने तेने 5 मिनिट कूक थवा दैशु 5 मिनिट सुधी स्लो फ्लेम पर कूक कर्या बाद, मुठ्यामा बदाज मसाला अने पाणी सरस एबजोप थाई गयो छे आपने जे मुठ्यानों भुको करी ने उमेर्यो अतो, तेना कार्याने रसो पाण सरस गट थेओ छे छेलले तेमा एक टेबल स्पून फ्रेश समारेली कोथमीर उमेरीशु अने गेस नी फ्लेम बन करी, अने गर्मा गरम रसावडा मुठ्याने सर्विंग बावल मा सव करी रू जो ताज खावानू बन थाई जाए तेवा गर्मा गरम अने एकदम टेश्टी, रसावडा दुदीना मुठ्या बनीने तैयार छे तो तमे पाण आ रेसीपी जरू ट्राए कर जो, आ रेसीपी पसंदावी होए तो वीडियो ने लाइक अने शेर करवानू न बुल्छो, अने आविज दिते नवी नवी रेसीपी जाणवा माटे मारी चललने सब्सक्राइब कर जो अने बाजू माँ पेला बैल आइकोन पर क्लिक कर जो, जेती आवना दरेक वीडियो नी नॉटिफिकेशन तमने मरती रेशे तो फरी मरीशू एक नवी रेसीपी साथे, दन्यवाद